हेलो दोस्तों आपका लेक्षर नमबर एट है बीएसी फोर सेमेस्टर मैथमेटिक्स आपका जो चैप्टर है वो है मौंक्स मेथड़ यह आपका जो चैप्टर है पूरी तुरह से कंप्लिट हो चुका है तो इस सेस्टन में हम देखेंगे टेस्ट के लिए कुश्चन जो कि आपका बहुत ही इंपोर्टन कुश्चन होंके सबी आपके अवद में दो से तीन वर्स में पूछे जायते हैं और एक या दो वर्स में पूछे गया है कई कुश्चन तो चलिए सभी कुश्चन को एक बार अच्छे से महापर पढ़ लेते हैं पहले कुश्चन क्या है कि solve आपको Monks method से solve करने हैं फिर आपका देखिए next question क्या है question number two solve by Monks method the partial differential equation t minus r sec की power 4y is equal to 2q tan y ठीक है अब देखिए आपको question number 3 solve by Monks method the partial differential equation r minus t cos square x plus p tan x is equal to 0 यह आपका आज का question number 3 test के लिए question number 4 देखिए क्या है solve by Monks method p t minus q is equal to q की power 3 यह भी आपका 2015 11 और 16 में पूछा गया है और यहाँ पर देखिए question number 5 क्या है r is equal to t solve by Monks method यह भी आपका question बहुत ही important है तो यहाँ पर जितने भी question लिए गए हैं आपके कई वर्स में पूछे जा चुके हैं जिसको आप अच्छे से solve कर लीजिएगा question number 6 देखिए y square r minus 2 y s plus t is equal to p plus 6 y और आपका last question है इस test के lecture में और यहाँ का question number saver होगा जो कि है q square r minus 2 p q s plus p square t is equal to 0 तो यहाँ पर जितने भी question है आपको सभी Monks method पर solve करना है आपके question यहाँ पर दिये चुके हैं इसको आप अच्छे से देख करके अच्छे से solve कीजिए अगर आपको नहीं आता है तो देख वीडियो लेक्चर में इसका solution आपको दिया गया है वहाँ से आप देख सकते हैं इस chapter में Monks method के तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पर पिंडिक करते हैं अगर वीडियो आपको प्रसंद आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रेस्क्राइब दीजे थैंक्स व लाचिंग इस वीडियो हैव अग्रेटे